नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के तेलंगाना दौरे का सोमवार 27 नवंबर को तीसरा दिन था। विधानसभा चुनाव को लेकर पीएम ने महबूबाबाद में जनसभा को संबोधित किया। मोदी ने दावा किया कि तेलंगाना के CM के चंद्रशेखर राव केसीआर चुनाव में भाजपा से हाथ मिलाना चाहते थे। पीएम मोदी ने कहा, केसीआर को भाजपा की बढ़ती ताकत का एहसास बहुत पहले ही हो गया था। केसीआर चाहते थे कि भाजपा से किसी तरह दोस्ती हो जाए। एक बार दिल्ली आए थे तो मुझसे रिक्वेस्ट की थी, लेकिन हमने उनका ऑफर ठुकरा दिया। पीएम ने कहा, जब से भाजपा ने केसीआर को मना किया है, बीआरएस बौखला गई है। बीआरएस मुझे गाली देने का कोई मौका नहीं छोड़ती। मैं कभी भी उन्हें भाजपा के आसपास भी भटकने नहीं दूंगा। ये मोदी की गारंटी है। महबूबाबाद के बाद सोमवार शाम पीएम मोदी ने करीमनगर में जनसभा को संबोधित किया। उन्होंने कहा, तेलंगाना में भारत राष्ट्र समिति बीआरएस की नाव डूबने वाली है। उन्हें भी एहसास है कि 3 दिसंबर को उसका टिकट कट जाएगा। ये देखकर केसीआर के घर में बिखराव शुरू हो गया है। केसीआर पूरी ताकत लगा रहे हैं कि जनता का गुस्सा थोड़ा ठंडा हो जाए। दूसरी ओर केसीआर के रिश्तेदार बीआरएस को ही कोस रहे हैं। बीजेपी सरकार आने के बाद जब यहां शराब घोटाले की जांच तेजी से होगी तो और भगदड़ मचेगी। आपसे वादा है, जिन्होंने लूटा है उन्हें लौटाना पड़ेगा। इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।